नमस्कार दोस्तों, आधार कार्ड को लेकर बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि भैया हमने तो एक न्यू आधार कार्ड बनवाया है तो अभी तक क्यों नहीं आया है। तो कुछ लोग ऐसा ही बोलते हैं कि हमने तो करेक्शन कराया है और पचास रुपये पेमेंट भी कर दिया है और पंद्रह दिन हो चुके हैं तो अभी तक by post से क्यों नहीं आया और कब तक आएगा। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको एक रियलिटी बता देता हूं कि मैंने भी आज से एक साल पहले अपना आधार कार्ड अपडेट कराया था और अभी तक by post से नहीं आया है। तो अब मैं क्या करूं, क्या उसी के भरोसे में रहूंगा? ऐसा नहीं है। अगर आपने अपडेट कराया है तो 24 घंटे के अंदर अपडेट हो जाएगा। और <clears throat> और अगर आपका जो आधार कार्ड है by post से नहीं आया है तो आप उसको मार दीजिए गोली और डाउनलोड कर लीजिए ऑनलाइन अपने मोबाइल से। आप इंटरनेट तो यूज करते ही होंगे, तो आप जाइए क्रोम ब्राउज़र में। तो एक बात आपको ज़रूर ध्यान में रखना है कि उस आपका जो आधार कार्ड है उसमें मोबाइल नंबर लिंक होना बहुत ज़रूरी है। तो फटाफट से जाइए और अपने मोबाइल से ही डाउनलोड कर लीजिए। और दूसरी बात ये है कि अगर आपके पास मोबाइल नहीं है तो किसी भी ऑनलाइन दुकान वाले के पास में जाइए और वहाँ पर बोलिए कि मेरा आधार कार्ड डाउनलोड करके, तो वो लोग तुरंत ही डाउनलोड कर देंगे और साथ में लेमिनेशन भी कर देंगे। तो मुश्किल से डाउनलोड का दस रुपये लेते हैं और जो लेमिनेशन है उसका बीस रुपये लेते हैं। तो कहने का मतलब कि तीस रुपये में आपका एकदम पहले जैसे ही आधार कार्ड कम्प्लीटली बन जाएगा। तो एक बार और मैं आपको बता देता हूँ कि आप ये पोस्ट ऑफिस के चक्कर में ना रहें कि यार मेरा तो पंद्रह दिन हो गया, फिर बीस दिन हो गया, अभी तक क्यों नहीं आया है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ प्रैक्टिकली कि डाउनलोड कैसे करते हैं अगर आप एक मोबाइल यूज करते हैं तो। तो दोस्तों, आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको इस साइड में आना है। इसका लिंक भी मैं आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से डायरेक्ट जा सकते हो और आप ये काम, ये प्रोसेस आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो। और इसके बाद से आपको गेट आधार पर नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर लिख के आ रहा है कि डाउनलोड आधार, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद से आपको यहाँ पर आधार नंबर डालना है। अगर आपके पास एनरोलमेंट आईडी है या फिर वर्चुअल आईडी है तो आप यहाँ पर डाल सकते हो। और ये वाला कैप्चा यहाँ पर डाल के सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। और अगर आप मास्क आधार डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर टिक करना पड़ेगा। तो चलिए फटाफट से मैं आधार नंबर डाल के ये वाला कैप्चा यहाँ पर डाल के सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देता हूँ। और मेरे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ गया है। मैं ओटीपी डाल के और यहाँ पर यस कर देता हूँ और यहाँ पर मैं चूज़ कर लेता हूँ did not receive और इसके बाद से मैं यहाँ पर वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक कर देता हूँ।
तो देख लीजिए दोस्तों, हमारा जो आधार कार्ड है वो डाउनलोड हो गया है। यहाँ पर चलिए मैं आपको ओपन करके बता देता हूँ। और इसमें पासवर्ड लगा है। पासवर्ड आपके नाम के फर्स्ट के चार लेटर और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ होती है उसमें जो लास्ट में ईयर्स होता है वो डालना है। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से आप पाँच मिनट में अपने आधार को अपने मोबाइल से ही डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से। और ये मास्क आधार नहीं है, पूरा पूरा आधार कार्ड है, क्योंकि मास्क आधार में आपको ये अक्षर दिखाई नहीं देते हैं, ओनली लास्ट के फोर डिजिट ही दिखाई देते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से आप भी घर बैठे अपने आधार कार्ड को डाउनलोड करके और प्रिंट कर सकते हो। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिला होगा। फिर भी अगर किसी प्रकार का आपका क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट्स करके पूछ लेना, मैं उसका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट कर दूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।